हेलो दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे HSSC staff nurse और MPHW के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन का mock test two, sorry mock test two है, और इसमें हम staff nurse और एमपीएच के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। और ये क्वेश्चन हिंदी और इंग्लिश प्लस दोनों में रहेंगे। क्वेश्चन इंग्लिश में, लेकिन मैं आपको हिंदी में बोल बोल के समझाता रहूँगा। तो, तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर वन पर, और आपके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन ये। दोस्तों मैं आपसे एक बात और कहना चाहता हूँ। दोस्तों मेरी प्रोनाउंसिएशन में गलती हो सकती है क्योंकि मेडिकल से संबंधित है, लेकिन आपको तो आसानी से समझ में आ जाएगा, तो उसे इग्नोर कर देना और आप मेरी इंग्लिश को एडजस्टमेंट कर लेना। तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन पर। क्वेश्चन नंबर वन है best time to check IOP, यानी कि आईओपी की जांच करने के लिए सबसे अच्छा समय कौन सा होता है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, यानी अर्ली मॉर्निंग में आईओपी की आईओपी चेक करने का सबसे बेस्ट टाइम होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर दो, world cancer day is, world cancer day कब मनाया जाता है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी फरवरी चार, यानी कि चार फरवरी को वर्ल्ड कैंसर डे मनाया जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तीन है, a client say to nurse I know that I am going to die, which of the following responses by the nurse would be best. एक, एक क्लाइंट या एक पेशेंट नर्स से कहता है कि मैं मरने वाला हूँ, तो इसके जवाब में नर्स उसे क्या कहती है जो सबसे अच्छा पॉइंट होता है? तो नर्स क्या कहेगी? तो आपको सोच के बताना है। तो सोच इनमें से क्या कहेगी? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, इनकी do not worry, we know that we are doing, we are not going to die. इनकी आप चिंता मत करो, हम जो भी कर रहे हैं उस आपको मरने नहीं देंगे। आप ये बेस्ट जवाब होता है अगर कोई व्यक्ति ज़्यादा मृत्यु के नज़दीक होता तो नर्स का ये दायित्व होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चार, a nurse is assessing a group of client client the nurse know that which of the following clients is at risk for the fluid volume deficit. तो आपको बताना है कि एक नर्स एक पेशेंट का एक ग्रुप को देखभाल कर रही है और नर्स को कैसे पता चलेगा कि इनमें से कौन सा पेशेंट एक द्रव या फ्लूइड की कमी से जोखिम है, इनकी इससे ग्रस्त है, तो नर्स को कैसे पता चलेगा? तो राइट आंसर होगा option C D, sorry D, client attach to a colostomy bag. इनकी एक जो भी क्लाइंट या पेशेंट होता है वो कोलोस्टोमी बैग से अटैच होता है, तो उसे देखकर नर्स को पता चल जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पाँच, the client is brought to the emergency department due to drugs poisoning, which of the following nursing is intervention to most effective the management of the client's condition.
आपको बताना है कि एक पेशेंट जहर दवा यानी कि दवा के जहर के कारण इमरजेंसी में लाया जाता है, निम्नलिखित में से कौन सी नर्सिंग या नर्स उस क्लाइंट की स्थिति के प्रबंधन के लिए सबसे जिम्मेवार होगी या उसके लिए सबसे फ़ायदेमंद होगी उसकी जिम्मेवारी या देखभाल करने के लिए। तो उसमें से क्या ज़रूरी होगा उसके प्रबंधन के लिए, तो उसे क्या देना चाहिए? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, यानी कि एक्टिव एक्टिवेटेड चारकोल, यानी कि उसे चारकोल होता है कोयला देना चाहिए। दोस्तों ये क्वेश्चन मेडिकल STAFF NURSE से संबंधित है, इसमें से कुछ गलत हो जाता है तो प्लीज़ कमेंट कर देना, क्योंकि मैं मैं क्वेश्चन तो कहीं से लेकर करवा रहा हूँ, लेकिन अगर आपको जवाब उत्तर कोई अलग अलग लगे तो आप कमेंट जरूर कर देना कि सर जी ये इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छः है, when caring for a patient who has intermittent claudication a cardiac and vascular nurse advice to patient. आपको बताना है कि जब एक ऐसी नोग एक नर्स ऐसी रोगी की दे, देखभाल कर रही है रोगी की जिसके पास आंतों में अकड़न है, तो एक नर्स उसे क्या सलाह दे सकती है? तो एक नर्स उसे क्या सलाह देगी इनमें से? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, इनकी वॉक एज टॉलरेट, कि वह धीरे या सहज से चले। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सात, ए डल, तो नो क्वेश्चन नंबर सात है, a dull symphysis is noted over the sorry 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 a dull percussion is noted over the symphysis pubis it may indicated indicated sorry, तो आपको इसका बताना है इंडिकेट इंडिकेट आएगा ये। A dull percussion is noted over the symphysis pubis it may be indicate, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, यानी कि डिस्ट डिस्टर्ड बल्ड ब्लैडर इसका राइट आंसर होगा। दोस्तों आप समझ लेना, मुझे ये समझ में नहीं आया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Which type of nursing intervention does the nurse perform when the administrator oral care to a client. तो आपको बताना है कि नर्स किस प्रकार देखभाल करती है जब वह किसी क्लाइंट की जिम्मेवारी उसे दी जाती है, किसी पेशेंट की जिम्मेवारी दे उसे उसे दी जाती है, तो वह कैसा व्यवहार करती है इसके साथ। तो वह सुपरवाइजर के तौर पर करेगी, एजुकेशन के तौर पर, या फाइकोलो मास्टर मास्टर के तौर पर, या तो यह राइट आंसर ऑप्शन डी, यानी कि मेंटेनेंस, उसकी देखभाल के रूप में व्यवहार करती है इसका। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बारह, the nurse is to collect a sputum यानी कि नमूना specimen from a client, the best time to collect is specimen is.
एक नर्स को पेशेंट से थूक का एक नमूना एकत्रित करना है तो उसका सही समय कौन सा होगा नमूना के एकत्रित करने के लिए? तो राइट आंसर होगा option A, in the morning as as soon as the client awakes, सबसे मॉर्निंग में जब वह पेशेंट जागता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तेरह, the nurse is assessing to the reflexes of a newborn. The nurse assesses which of the following reflexes by the placing in finger the newborn mouth. आपको बताना है कि एक नर्स नवजात शिशु की देखभाल कर रही है और वह उस नवजात शिशु के मुंह में उंगली डालकर किसका आकलन करती है या क्या देखती है, तो आपको बताना। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, रूटिंग रिफ्लेक्स, यानी कि रूटिंग इसे रिफ्लेक्स या पलटा कहते हैं शायद, रूटिंग या रिफ्लेक्स की देखभाल करती है वो बच्चे की। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौदह, in adult normal endotracheal suction pressure. तो आपको बताना है कि वयस्कों में सामान्य एंडोट्रेकियल चूषण दबाव क्या होता है, कितना होता है इनमें से? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, सत्तर से एक सौ चालीस M M of H G. Next है क्वेश्चन नंबर पंद्रह, the primary goal of a therapy for a client with the pulmonary oedema and heart failure. यानी कि एक फुफ्फुस एडिमा और दिल की विफलता या हार्ट अटैक के साथ एक पेशेंट की चिकित्सा का प्राथमिक लक्ष्य क्या होता है, तो उसे सबसे पहले क्या देना चाहिए? राइट आंसर होगा option D, increase cardiac output, उसके कार्डियक आउटपुट को बढ़ाना चाहिए। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सोलह, सबला स्कीम फोकस ऑन, इनकी सबला स्कीम किस पर केंद्रित है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, इनकी एडोलेसेंट गर्ल, इनकी किशोर लड़कियों के लिए है ये योजना। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्रह, the vaccine which is given as intramuscular injection, तो उनमें से किस वैक्सीन को इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन के लिए दिया जाता है? तो राइट आंसर होगा option D, C D T, D T. और ये जो बी सी ओ, जो बी सी जी होता है, ये बैक्टीरिया से फैलने वाले रोग टीबी यानी कि ट्यूबरकुलोसिस के लिए लगाया जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अठारह, the green stick type of fracture in common which of the following group, इनकी हरे रंग की स्टिक इनमें से किस वैक किस समूह के फ्रैक्चर को दर्शाती है, यानी कि किसी को फ्रैक्चर हो जाता है तो हरे रंग की स्टिक दी दी जाती है, तो वह किस को दी जाती है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, वह चिल्ड्रन ग्रुप को दर्शाती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उन्नीस। दोस्तों आप ये क्वेश्चन नंबर पर मत जाना क्योंकि मैंने छांट छांट कर महत्वपूर्ण क्वेश्चन लिए है, तो यहाँ पर बीच में गैप होगा एक या दो का। Next question, venom of cobra attack on, तो venom of cobra attack on, आपको बताना है कोबरा के हमले का विष किस पर प्रभाव डालता है, मानव शरीर के किस अंग पर प्रभाव डालता है यह विष? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, नर्वस सिस्टम पर प्रभाव डाला जाता है कोबरे के जहर का, आपको याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर बीस है, Puerperium is the period in woman life which is. Puerperium एक महिला के जीवन की अवधि है जो कब समाप्त शुरू होती है समाप्त? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, फर्स्ट छः वीक आफ्टर डिलीवरी, यानी कि पहले छः हफ्तों के बाद डिलीवरी के। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इक्कीस, following is a not staff under prime health centre. निम्नलिखित में से कौन प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र के तहत एक कर्मचारी नहीं है? तो राइट आंसर होगा option D, CT scan technician, इनकी यह प्राइमरी सेंटर में काम, यानी कि प्राइमरी हेल्थ सेंटर में काम नहीं करता। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बाईस, following is a disease spread through the urine of rats. चूहों के मूत्र से फैलने वाले रोग कौन सा इनमें से? तो होगा राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, लेप्टोस्पायरोसिस। लेप्टोस्पायरोसिस चूहे के मूत्र से फैलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौबीस, MDT is a treatment approach for which disease. MDT किस बीमारी के उपचार के लिए किया जाता है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, लेप्रोसी, यानी कि कुष्ठ रोग के लिए एमडीटी टेस्ट किया जाता है। दोस्तों थैंक यू सो मच आपका वीडियो देखने के लिए और आपके एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। और दोस्तों कमेंट जरूर करना कि क्वेश्चन कैसे लगे, अगर आपको अच्छे लगे तो क्या आपके लिए एक और टेस्ट लेकर आऊँ। तो थैंक यू सो मच आपकी वीडियो देखने के लिए।